Hello everyone, today we will discuss about cosmid vector. Cosmid, ठीक है, तो कोज यानी यानी कि जो उसके कोज साइट होती है, जो डीएनए की जो स्ट्रेन होती है उसमें जो बैक्टीरियोफाज की बात करें तो उसमें कोज साइट होती है, उसकी वजह से वो क्या करते हैं, उसमें ये जो ओवर हैंगिंग आर्म होते हैं वो उसकी वजह से क्या होता है, लीनियर में से जो उसका जीनोम होता है यानी कि जो जेनेटिक मटेरियल होता है जब बैक्टीरियोफाज में ये इंक्लूड होता है, ठीक है, तो जब ये बैक्टीरियोफाज में इंसर्ट होता है तो लीनियर में से सर्कुलर फॉर्म बनाता है, तो ये कोसाइट होता है, मिड यानी कि प्लाज्मिड, ठीक है, तो ये उसे कोजमिड कहते हैं। तो और उसकी जो कैपेसिटी के बारे में देखें तो कैरिंग कैपेसिटी 44 के बी यानी कि किलो बेस पेयर होती है, ठीक है। और ये जो लेमड़ा फाज होता है वेक्टर, उसकी जो लिमिटेशन देखें तो 25 किलो बेस पेयर होती है। तो ये कोजमिड वेक्टर तो यहाँ दिखाया है कि जो प्लाज्मिड प्लस कोस साइट होती है किसकी, लेमड़ा फेज की, ठीक है। तो लेमड़ा फेज की हमने बात की थी, जो कोस साइट होती है और उसमें कोस साइट के ही थ्रू ये जो ओवरहैंगिंग आर्म होते हैं वो सर्कुलर बन जाता है लीनियर में से, ठीक है। तो ये कोस साइट प्लस प्लाज्मिड बन के कोजमिड बनता है, ठीक है। तो इसे हम कोजमिड वेक्टर कहते हैं। तो कोजमिड वेक्टर है जो हमने पीबीआर जो पीयूसी देखे उससे ज़्यादा उसकी ये केयरिंग कैपेसिटी होती है, यानी कि 44 किलो बेस पेयर होती है। अब उसकी जो एलिमेंट्स के बारे में देखें तो कोजमिड वेक्टर के जो सारे पार्ट होते हैं, ठीक है, तो उसमें फर्स्ट है ओरिसी, जहाँ से ये कॉपी बनाएगा, ठीक है, जो प्लाज्मिड की दो, दो कॉपी या फोर कॉपी ऐसे प्लाज्मिड बनाएगा। और मार्कर जहाँ से सिलेक्शन होता है, ठीक है, जैसे कि एम्पीसिलिन, टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट होते हैं, उसे हम मार्कर कहते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट है आरी साइट, यानी कि ऐसी साइट है जहाँ से हम जो फॉरेन डीएनए ला सकते हैं उस साइट पर, ठीक है। एंड है कोस साइट, जहाँ से ये जो कोस साइट होते हैं जो ओवर हैंगिंग आर्म होते हैं, ठीक है। तो अब बात करें तो ये जो फेज है बैक्टीरियोफेज की बात करें, ठीक है, जो कोस्मिड की, तो उसके प्रॉब्लम्स के बारे में देखें तो problem in lambda vector selection in accurate and differentiate form of DNA sometime lack other sequence. तो क्या होता है कि ये वेक्टर है, यानी कि जो ये लेमड़ा फेज है उसमें क्या होता है, सिलेक्शन के थ्रू जब ये उसका जो सिलेक्शन होता है तो कई सारी कॉपी बना देता है, और कई सारी कॉपी बनाने के बाद उसमें लाइगेशन होता है तो एक बहुत बड़ा लीनियर स्ट्रेन बन जाता है, ठीक है। तो लीनियर स्ट्रेन बनने के बाद जो हम कहें कि जो डीएनए की जो दूसरी सीक्वेंस होती है उससे भी ज़्यादा ये बहुत बड़ी लीनियर सीक्वेंस बन जाती है। तो अच्छी तरह से ये सर्कुलर बन नहीं पाता, ठीक है। तो ये सर्कुलर नहीं होने के कारण कैसे प्रॉब्लम है जो हम आगे डिस्कस करेंगे कि उसके प्रॉब्लम कैसे बनते हैं और उसका सॉल्यूशन क्या है। So cosmid is a type of a hybrid plasmid, ठीक है, क्योंकि जो ये कोस्मिड होता है, जो कोसाइट प्लस जो वो जो प्लाज्मिड है वो हाइब्रिड होता है, क्योंकि उसमें जो ऑलरेडी एक जो डीएनए होता है, ठीक है, और बाहर से फॉरेन डीएनए लेते हैं। और ये जो कोस्मिड बना, क्योंकि हम जब बैक्टीरिया में इंसर्ट करते हैं तो क्या होता है, दोनों का जेनेटिक मटेरियल उसमें होता है, तो ये हाइब्रिड की तरह होता है, ठीक है। Which maintain circular in E coli, जब हम इकोलाई में जो बैक्टीरिया में इंसर्ट करते हैं, ठीक है, तो सर्कुलर फॉर्म में आ जाता है। तो कई बार क्या होता है, सर्कुलर फॉर्म में आने के बाद इकोलाई का जो प्लाज्मिड और ये जो बैक्टीरियोफाज का प्लाज्मिड है, दोनों मिक्स होके हाइब्रिड प्लाज्मिड बन जाता है। तो अब ये कोस्मिड का स्ट्रक्चर देखें तो देखिए यहाँ पर ये एम पी आर जो रेजिस्टेंट जीन होता है उसमें यहाँ ओरी साइट है जहाँ से प्लाज्मिड की कॉपी होना स्टार्ट होगी। यहाँ पर ये साइट हमें यहाँ बहुत अच्छी तरह से समझनी है क्योंकि ये कोस साइट है, ठीक है। तो ये यहाँ से कोस साइट से प्रोसेस स्टार्ट होती है और ये है बाम एच वन, ठीक है। अब मान लीजिए कि ये कोस साइट है, यहाँ से हम कट करते हैं, ठीक है। तो ये कोस साइट से कट हुआ, यानी कि ये जो बाम एच वन, ठीक है, तो इतना पार्ट ये कट हुआ तो क्या हुआ, cut with BAM H one. तो देखिए यहाँ से बाम एच वन और सारा का सारा हमने कटिंग किया, तो देखिए यहाँ पर कोस साइट है, फिर ओरी साइट है, फिर एम पी आर है, ठीक है। तो ये इतना हमें यहाँ पूरा का पूरा कट किया है। अब जब हम इंसर्ट करते हैं डीएनए बाम एच वन का, ठीक है, तो क्या होता है, उसमें अब लाइगेशन होता है, यानी कि वो लाइगेट होता है। तो कई बार ऐसे होते हैं कि जब प्लाज्मिड की कई सारी कॉपी बनाते हैं, ठीक है, तो हम उसका ये जो कटिंग करते हैं, यानी कि कई सारे ऐसे फ्रेगमेंट बनते हैं, ठीक है, एक ही फ्रेगमेंट तो नहीं बनेगा, ठीक है, पूरा डीएनए का कई सारे छोटे छोटे फ्रेगमेंट बनेंगे। अब ये फ्रेगमेंट बनेंगे तो उसके कारण जब ये लाइगेशन होता है, तो लाइगेशन होता है तो क्या होता है, ये जो सारे फ्रेगमेंट बन के एक बहुत बड़ा एक लीनियर डीएनए बन जाएगा। देखिए यहाँ पर तो हमने जस्ट आपको समझने के लिए एक ही जो कटिंग दिखाई गई है, तो लेकिन जब हम कटिंग करते हैं तो क्या होता है, कई सारे छोटे छोटे फ्रेगमेंट बनते हैं। अब ये फ्रेगमेंट बन के इतना ही नहीं, बहुत बड़ा ऐसे लंबा लीनियर स्ट्रैंड बन जाएगा। अब लीनियर स्ट्रैंड बन जाएगा तो क्या होता है, कई बार उसकी जो ये लेंथ बड़ी होने के कारण जब हम बैक्टीरिया में इंक्लूड करते हैं तो वो इंक्लूड नहीं हो पाते, क्योंकि उसका जो लीनियर होता है वो बहुत बड़ा होता है, तो वो अच्छी तरह से सर्कुलर नहीं बन पाता, ठीक है। तो ये डिस्कस हम बाद में करेंगे। तो अब देखिए जब हम ये डीएनए इंसर्ट कर रहे हैं उसमें लाइगेशन हो रहा है, ठीक है, तो लाइगेशन होने के कारण देखिए यहाँ ऐसा कई सारे फ्रेगमेंट है वो जुड़ चुके हैं। ये पार्ट है, एक पार्ट है, ये दूसरा पार्ट है, ये तीसरा पार्ट है, ऐसे कई सारे पार्ट होके एक बहुत बड़ा लीनियर डीएनए बन जाएगा। अब क्या करेंगे, इस डीएनए को हम जो ये इन विट्रो पैकेजिंग बना, अब इसके साथ हम लेमड़ा पार्टिकल ऐड करेंगे, ठीक है। अब ये लेमड़ा पार्टिकल ऐड हुआ, फिर हम इकोलाई में इन्फेक्ट करेंगे, ठीक है। तो इकोलाई में हमने इन्फेक्ट किया तो क्या होता है कि ये जो पेट्री डिश हमने ली है, ठीक है, अगार वाली, तो उसमें हम एम्पीसिलिन, एम्पीसिलिन के बारे में हमने आगे डिस्कस किया था कि जो रेजिस्टेंट जीन होता है, ठीक है, एक एंटीबायोटिक्स होती है, तो एम्पीसिलिन अगर हमने जो प्लेट में डाला है, फिर ये जो लेमड़ा पार्टिकल, ये जो डीएनए, ये सारा हमने इसमें जब इंक्लूड किया तो क्या होगा, जो एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट जीन हो गए, ठीक है, जो ऐसे बैक्टीरिया थे वो ही उसमें ये जो ब्लू कलर की हमने कॉलोनी डेवलपमेंट की है, ठीक है, वो कॉलोनी डेवलपमेंट करेगा, और जो एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट नहीं होगा वो क्या होगा, वो मर जाएगा, ठीक है। तो ये जो कॉलोनी है उसके कंटेंट में जो ये सर्कुलर रिकॉम्बिनेंट कोस्मिड है, जो रिकॉम्बिनेंट कोस्मिड बना होगा वो ही कॉलोनी डेवलपमेंट करेगा, बाकी के जो सारे बैक्टीरिया है वो किल हो जाए।
Cosmid can integrate large size of foreign DNA but difficult to main inside bacterial cell. जब हमने अभी डिस्कस किया कि जो कोस्मिड है इंटीग्रेट करता है, उसकी साइज़ ये तो बहुत बड़ा लीनियर है, ठीक है। तो क्या होता है, कई बार ऐसी डिफ़िकल्टी आती है जो बैक्टीरियल सेल में, क्योंकि वो अच्छी तरह से सर्कुलर फॉर्म नहीं बना पाता। Eukaryotes have a repeat DNA insert in cosmid. तो यूकैरियोट में क्या होता है, ये जो जो डीएनए है वो कई बार उसमें रिपीटेशन हुआ है कोस्मिड में, ठीक है। तो अब क्या होता है, ये जब हम प्रोसेस करते हैं तो कई बार उसके एडवांटेज या डिसएडवांटेज होते हैं, जैसे कि हम उसे प्रॉब्लम एंड सॉल्यूशन भी कहते हैं, ठीक है। तो अब उसके जो डिसएडवांटेज है वो क्या है, यानी कि उसका प्रॉब्लम क्या होता है, क्योंकि हम कोई भी प्रोसेस करें तो उसमें एक तरफ एक प्रॉब्लम भी आता है और उसका सॉल्यूशन भी निकल आता है, ठीक है। तो अब ये प्रॉब्लम के बारे में देखें तो more than one insert molecule can ligate between each cosmid DNA fragment. अब क्या होता है, यहाँ देखिए, जो एक जो हमने जब उसका कटिंग करते हैं तो एक फ्रेगमेंट नहीं आता, लेकिन कई सारे फ्रेगमेंट आते हैं और ये जो लाइगेट हुआ है, ठीक है, तो ये लाइगेशन के कारण ये जो लीनियर है वो बहुत बड़ा बन जाता है, ठीक है। तो उसका सॉल्यूशन क्या है, तो हम फॉस्फेट ट्रीटमेंट करेंगे विच इनहिबिट मल्टीपल इंसर्ट। यहाँ देखिए जो ये डीएनए की स्ट्रैंड है, जहाँ पर हम फॉस्फेट ट्रीटमेंट करेंगे, फॉस्फेट ट्रीटमेंट में क्या होता है, ये डीएनए की लंबी चेन है, उसमें ये फाइव प्राइम पर ओएच फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो जहाँ पर ये देखिए यहाँ जुड़ा, यहाँ जुड़ा, जो फ्रेगमेंट बीच बीच में जुड़ा है उसके ये फाइव प्राइम के ओएच ग्रुप यानी कि जो फॉस्फेट ग्रुप ऐड हो गए, उस फॉस्फेट ग्रुप को ही हम ब्रेक कर देंगे। तो क्या होगा, ये बहुत बड़ा लीनियर है वो टूट जाएगा, यानी कि छोटे फ्रेगमेंट हमें मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये उसका सॉल्यूशन होता है कि जैसे हम फॉस्फेट ट्रीटमेंट करते हैं, यानी कि उसके जो फॉस्फेट ग्रुप है उसको हम इजीली ब्रेक कर सकते हैं। तो उसके कारण हम बैक्टीरिया में जब इंक्लूड करें तो कोई दिक्कत यानी कि जो कोई प्रॉब्लम नहीं आ सकती। दूसरा प्रॉब्लम है कि जो ligation of cosmid circularize the structure and no longer available for in vitro packaging inside lambda phage. तो अब क्या होता है, के हमने डिस्कस किया जो छोटे छोटे फ्रेगमेंट बन के जब लाइगेशन होता है उसका, ठीक है, तो ये लाइगेशन होता है तो उसकी वजह से बहुत बड़ा डीएनए बन जाता है, ठीक है। तो वो जब हम बैक्टीरिया में इंक्लूड करते हैं तो बहुत बड़ा लीनियर डीएनए होता है, तो वो अच्छी तरह से सर्कुलर नहीं बन पाता, तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। देखिए यहाँ जो चोट, जब ये फ्रेगमेंट ऐसे कई सारे फ्रेगमेंट बनते हैं फिर उसका लाइगेशन होता है तो उसके कारण बहुत बड़ा लीनियर बन जाता है ये जो इन विट्रो पैकेजिंग में, ठीक है। तो ये क्या होता है, जब ये उसका बहुत बड़ा लीनियर बन जाता है तो एकदम सर्कुलर नहीं बन पाता। तो उसके सॉल्यूशन की बात करें तो सॉल्यूशन में हम क्या कर सकते हैं, cut cosmid via two different R E to generate left hand and right hand which can not ligate each other. यानी कि जब ये बहुत बड़ा डीएनए बन जाता है, ठीक है, तो हम क्या कर सकते हैं, डिफरेंट टाइप के जो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम होते हैं क्या करते हैं, left hand and right hand दोनों तरफ से जो लाइगेशन होता है उसे हम लाइगेशन होने ही ना दें। अगर लाइगेशन ही नहीं हुआ तो ये लीनियर है वो बहुत बड़ा नहीं बन पाएगा। ये जब यहाँ लाइगेशन हुआ है, ठीक है, तो ये जहाँ जहाँ यह टुकड़ों के बीच में लाइगेशन हुआ है, ठीक है, तो ये टुकड़ों के बीच हम लाइगेशन होना ही नहीं दे। तो अगर ये लाइगेशन नहीं हुआ तो ये डीएनए है वो बहुत बड़ा नहीं, ये नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो ये दो तरह की प्रॉब्लम थी और दो तरह के सॉल्यूशन थे। एक तो के जो फॉस्फेट ट्रीटमेंट करेंगे, यानी कि जो फाइव प्राइम पर जहाँ पर ओ एच ग्रुप होगा तो इसे हम फॉस्फेट ट्रीटमेंट ट्रीटमेंट करेंगे तो फॉस्फेट ग्रुप को हम निकाल देंगे, तो क्या होगा, ये बहुत बड़ा लीनियर है वो लीनियर नहीं बन पाएगा, यानी कि बीच बीच में कटिंग आ जाएगी। और दूसरा सॉल्यूशन ये भी है कि हम left hand and right hand पर कटिंग कर देंगे, ठीक है, तो ये पूरी तरह से उससे लाइगेशन नहीं हो पाएगा, तो ये बहुत बड़ा नहीं बन पाएगा। तो ये बात थी कॉस्मिड वेक्टर के बारे में, ठीक है। सो गाइस इस लेक्चर में बस इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम तो जो ये फास्मिड वेक्टर है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। So guys thank you so much and keep reading.